दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि सोने का सही तरीका क्या होता है, डॉक्टर्स और वैद्यों का इसके बारे में क्या मानना है। दोस्तों कभी भी अगर आप सोते हैं तो स्ट्रेट यानी कि सीधा नहीं सोना चाहिए, बल्कि करवट लेकर आप सही तकिया सिर के नीचे लगाकर आप सोएं। अब सही तकिया कौन सा है वो जान लेते हैं। दोस्तों हमें हमेशा लगभग 6 इंच की ऊंचाई का रुई का नर्म तकिया इस्तेमाल करना चाहिए, यानी कि गर्दन से 1 इंच बड़ा तकिया होना चाहिए, उसकी ऊंचाई 1 इंच बड़ी होनी चाहिए और हमेशा बाईं करवट लेकर सोना चाहिए। तकिया दोस्तों हमेशा ध्यान दें कि नर्म हो, कड़क नहीं होना चाहिए, रुई से बना नर्म होना चाहिए। दोस्तों कंधे की लंबाई से 1 इंच बड़ा तकिया इसलिए होना चाहिए ताकि थोड़ा सा दबने के बाद कंधे की लंबाई जितनी ऊंचाई रह सके, इसलिए आप तकिया कंधे से 1 इंच बड़ा रखें। बहुत से लोगों को आदत होती है कि वो काफ़ी ऊंचा सिर रखते हैं, जो कि हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता है। इसी के साथ सीधे इसलिए नहीं सोना चाहिए क्योंकि इससे छाती पर दबाव पड़ता है और सांस में तकलीफ होती है। इसी के साथ सीधे सोने से घबराहट होती है और बेचैनी होती है, नींद अच्छी तरीके से नहीं आती है और शरीर में दर्द उत्पन्न होता है सीधे स्ट्रेट सोने से। दोस्तों जो मनुष्य हाथ का तकिया बनाकर सोता है वो उसके लिए बहुत हानिकारक होता है। हाथ का तकिया बनाकर सोने से मनुष्य के हाथ की नसें दबती है, जिससे हाथों में सुन्नपन, गर्दन में सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइसिस और शरीर में दर्द बढ़ते हैं। सही तरीके यानी कि करवट लगाकर सही तकिया लगाकर सोने से अच्छी नींद आती है, नस नाड़ियों में विकृति नहीं होती है। जो प्रयोग बताया गया है अगर आप वैसे सोते हैं तो नस नाड़ियों में विकृति नहीं होती है, हाथों में सुन्नपन नहीं होता है, गर्दन की तकलीफ नहीं होती है, कोहनी, कमर, घुटनों आदि का दर्द नहीं होता है। कभी कभी दोस्तों आपने अगर नोटिस किया हो तो रात को सोकर उठते हैं तो हमारे कंधे काफ़ी दर्द करते हैं, बॉडी पेन करती है। वो इसलिए होता है क्योंकि हम सही ढंग से नहीं सोते हैं। तो दोस्तों हमेशा इन बातों का ध्यान रखें। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।